हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आज मैं फिर से हाजिर हूँ किचन की वीडियो लेकर, जो आपके काम को बहुत ही आसान करने वाले हैं। तो बिना देरी करते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं अपने पहले टिप्स से। तो दोस्तों, हम अक्सर देखते हैं कि जो हमारे ब्रश होते हैं उनके अंदर टूथपेस्ट जमा हो जाता है, बहुत ही गंदा होता है और जर्म्स भी उसमें लग जाते हैं और इसकी जो तारें होती हैं वो भी अक्सर फैल जाती हैं। तो इसमें जो जमा हुआ जो टूथपेस्ट होता है उसको निकालने के लिए और तारों को सीधा करने के लिए आ, हमारे पास एक टिप है कि आप एक गर्म पानी में थोड़ा सा बेकिंग सोडा डालिए और उसके अंदर आप अपने ब्रश को डाल दीजिए। लगभग 15 से 20 मिनट डालने के बाद आप जब निकालेंगे तो आपके ब्रश बिल्कुल क्लीन होंगे और इसकी जो तारें हैं वो भी एक सीधी हो जाएँगी और ये बहुत ही नरम हो जाएँगे, जैसे कि आपने मार्केट से बिल्कुल अभी ख़रीदा है। तो अगर ये टिप आपको पसंद आए तो ज़रूर शेयर कीजिएगा। दोस्तों, नेक्स्ट टिप है कि अक्सर हम कई बार होता है कि जब हम चावल बनाते हैं तो चावल गैस पर लग जाते हैं। अगर आपको ऐसा लगता है कि हमारे चावल लग गए हैं तो आप फटाफट से एक थाली में पानी लीजिए और कुकर को उसके अंदर इमीडिएटली रख दीजिए। तो देखिए, आपके जो चावल का लगने का प्रोसेसर है वो वहीं पर रुक जाएगा और आपके चावल तले पर नहीं लगेंगे। चलिए बढ़ते अपने नेक्स्ट टिप की तरफ। दोस्तों, ये टिप आपकी बहुत ही काम आने वाली है और आपकी बहुत सारे पैसे भी बचाने वाली है। तो हम क्या करेंगे, जो हमारा ये फाइव रुपीज़ या टेन रुपीज़ वाला विम बार आता है उसको आप कद्दूकस में घिस लीजिए और इसमें थोड़ा सा गर्म पानी डालिए, उसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और उसके बाद वन टीस्पून इसमें आप जो है खाने वाला सोडा है वो डाल दीजिए और उसके बाद इसमें थोड़ा सा एक ढक्कन आप इसमें विनेगर डाल दीजिए। उसके बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और जो आपके पास कोल्ड ड्रिंक की बॉटल है आप उसमें इसको स्टोर कर लीजिए। और देखिए, जब आप इसके जो हमारा लिक्विड विम जेल होता है, अगर आप मार्केट से ख़रीदेंगे ये बहुत ही महंगा होता है और ये उसके बराबर ही काम करेगा, बल्कि उससे अच्छा काम करेगा। तो इससे आप जब बर्तन साफ़ करेंगे, कितनी भी गहरी चिकनाई है, आपको गर्म पानी की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बर्तन एकदम क्लीन हो जाते हैं। अगर आप काउंटर टॉप को भी साफ़ करते हैं तो वो भी एकदम चमक उठता है। दोस्तों, बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट टिप की तरफ। अक्सर होता है कि जब हम किचन में काम करते हैं तो कई बार हम लोग मोबाइल अपने पास में ही रख के इसमें कोई वीडियो वगैरह चला लेते हैं, लेकिन मोबाइल ऐसे रुकता नहीं है। उसके लिए हम क्या करेंगे, एक रबर बैंड लेंगे और उसके ऊपर आप मोबाइल को रख दीजिए। उसके बाद देखिए ये अपनी जगह से हिलेगा भी नहीं, आप कितनी भी वीडियो देख सकते हैं।